आपको रेस्लिंग सेंसेशन का दर्जा उन्होंने दिया था प्रो रेस्लिंग लीग में मैं याद करता हूँ वो दिन और आज अर्जुना आवड आपको मिल रहा है आप सम्मानित किया जाएगा कल प्रतान मंत्री ने आपका नाम भी एक बार जिकरी किया दर ट्वीटर पर रहा है एक खिलाडी के लिए एक रेस्लिंग के लिए और जोन आवड से सम्मानित किया और बिल्कुल आज वही दिन है कि मुझे और जोन आवड के लिए नॉमिनेट किया गया है और मैं बहुत खुश हूँ और मैं दनेवा देना चाहती हूँ उन सभी लोगों को जिनोंने मुझे सपोर्ट किया है और बहुत खुश हूँ इस वक्त दारा में आपने world championship में medal जीता हूँ उसके पहले commonwealth में भी आपने medal जीता हूँ इस बार qualify आप नहीं कर भाई world championship के लेकिन आगे टोक्यो के लिए आप Olympics के लिए किस तरीके से अपनी जर्णी देखिए जी बलकुल देखिए अभी तयारियां जो है वो continue चल रही है और हम कोशिश कर रहे हैं कि जितना ज़्यदा उसके जैसे world championship में 59 में qualify कर रही हूँ इस बार और कोशिश करूँगी कि अपने देश को gold medal दिला सकूँ बेशक वो olympic weight नहीं है लेकिन medal तो देश के लिए medal ही count होगा world championship का और मैं अभी तो यही कोशिश कर रही हूँ कि मैं देश को medal दिलाओं और next जो भी मुझे opportunity मिलती है olympics के लिए उसमें qualify करके देश को medal दिलाए pro wrestling league में हमने आपको देखा अपने बड़े-बड़े खिलाडियों को शिकरस दी वहाँ पर world champion से लेकर olympic medalist को आपने बचाड़ा था कितना योगदान मिला कितना आपको फाइदा हुआ था pro wrestling league से अपने career के अंदर और खेल कितने उबरा आपका देखी बिलकुल pro wrestling league के मन से ही मुझे यह हैसास हुआ था कि जी हां मैं वर्ल्ड ओर olympic level पे medal ला सकती हूँ जब हेलन को olympic gold medalist को मैंने दो बार हराया उसरेंपी confidence बहुत बढ़ गया और pro wrestling league एक बहुत बड़ा motivation बनके हमारी life में आई है और जिसका फाइदा हम सब को दिखाई दे रहा है कि हमारे जो athlete है वो चाहे junior level पे हो या senior level पे world level तक बहुत अच्छा perform कर रहे हैं और बहुत सी उमीदे बढ़ गई हैं कि इस बार olympics में बहुत ज़्यादा medal लाएंगे wrestling में कई भी काई बार हमने सोना था कि गोवर्मेंट करता सपोर्ट नहीं मिल रहा था Wrestling Federation of India रेसलर्स को इतना सपोर्ट नहीं दे पाती है लेकिन कुछ वक्त से काफी सिती सुद्री है किस तरीके से आप शुक्रियादा करना चाहेंगे या फिर सपोर्ट की बात की जाए तो क्या कच कहना चाहेंगे अब देखिए जब से प्रिश्बूशन शरन जी हमारे प्रेजिडेंट बने है उसके बाद से बहुत सी चीज़े जो है बहुत बतलाव और बहुत उचे स्तर पे रेसलिंग चली गई है प्रो रेसलिंग लीग स्टार्ट हुआ है टाटा मोटर्स आया है तो इन सबी चीज़ों से और बहुत सी कंपनिया है जो रेसलिंग से अब जुड़ना चाहा रही है लोग जानने लगे है कि हाँ रेसलिंग किस तरह का गेम है और शेहरों में भी अब रेसलिंग देखा जाने लगा है तो बहुत ज़दा इंप्रूमेंट हुए है जिसका श्रे बिलकुल हमारे ब्रिजबूशन सरंजी को जाता है प्रेजिडेंट डवलो फाई और हमेशा उनका थैंक्फूल हम रहेंगे और हमेशा उनका शुक्रिया करेंगे विलो में हर खिलाडियों के फिटनेस की बहुत आवश्यक्ता होती है और रेसलिंग में तो खास तोर पे हर खिलाडी को काफी फिट रहना पड़ता है कल परदान मंत्री नाइंद्र मोधी फिट इंडिया मूवमिन्ट की शुरुआत करने वाले क्या कुछ कहेंगे आप उसको लेकर और क्या मैसेज देना है देखिए बहुत अच्छा स्टेफ है मोधी जी की तरफ से इंडिया सबसे जरूरी है कि इंडिया का सबसे पहले फिट होना अगर हम किसी भी आप किसी भी फिल्ड में जाना चाहते तो बहुत जरूरी आपका फिजिकल फिटनेस अपका एक्टिव होना जितना ज्यादा आपका माइंड काम करेगा और यह बहुत अच्छी मुहीम है और इसके लिए हम मोदी जी को बहुत बहुत शुब कामना ही देंगे और साथ में वो बदाई के पात्र है को बदेशिं से क्टूवार खुट थिए अच्छी आपका थुट बदेशन आपका तुट अच्छीक पूणा रच्छीं अच्छीं गर्शना इस विए